नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UnstoppableTRAINS में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो है एनुअल TB रिपोर्ट के बारे में। तो जैसा कि मैं आपको बता दूँ कि 24 तारीख को हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी द्वारा हमारे देश का एनुअल TB रिपोर्ट जारी किया गया था। तो दोस्तों, आइए हम जानेंगे कि आखिर हमारे देश में TB की स्थिति क्या है और इसको रोकने के लिए क्या प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं और डब्ल्यू एच ओ के द्वारा हम मिलकर किस तरह काम कर रहे हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि जो 2020 में हमारी रिपोर्ट आई है उसमें ये बताया गया कि 2019 में हमारे देश में 24 लाख TB के केस रिपोर्ट किए गए थे, जिसमें से 79,144 लोगों की TB के दौरान TB रोग के वजह से मौत हुई थी। और इस रिपोर्ट को हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन जी द्वारा दर्ज किया गया था और उन्होंने इस रिपोर्ट में ये भी बताया कि 2025 के लिए हम पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं और 2025 तक हम अपने देश में TB को ख़त्म कर देंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि हमारे देश में, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि हमारे देश में 24 लाख TB पेशेंट एक्टिव 2019 में दर्ज किए गए थे। लेकिन आपको यहाँ पे गौर करने वाली ये बात होगी क्योंकि डब्ल्यू एच ओ द्वारा ये कहा गया था कि जो भारत में 2019 में एक्टिव केसों की संख्या होगी वो करीब 27 लाख के करीब होगी। लेकिन हमने अपने TB अभियान और सा-, सरकार द्वारा और लोगों के द्वारा सा-, सामाजिक संगठनों द्वारा इतने व्यापक रूप से इतने अच्छे से कार्यक्रम चलाया जा रहा है कि आप देख सकते हैं कि 3 लाख केसेस का इसमें डिफरेंस आ रहा है। और आप इससे जान सकते हैं कि इस तर-, किस तरह से इसको काम में लाया जा रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि 3 लाख का अंतर इतने बड़े पॉपुलेशन वाले देश में काफ़ी इम्पॉर्टेंट रखता है हमारे लिए। और अगर हम मरने की बात कर लें TB के द्वारा, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि 79,144 लोगों की मौत हुई है 2019 में। इसमें डब्ल्यू एच ओ का जो आंकड़ा था वो ये बताया गया था कि 4.5 लाख लोगों की मौत होगी। तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा अंतर है डब्ल्यू एच ओ की जो रिपोर्ट में कहा गया था भारत को लेके और जो भारत का TB रिपोर्ट आया है उसमें जो मरने का आंकड़ा दर्ज किया गया उसमें कितना अंतर आता है। तो ये कहीं ना कहीं ये बताता है कि सरकार एक पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है और उस चीज़ को सीरियसली लेके उस देश उस दिशा में सरकार कदम बढ़ा रही है। तो दोस्तों, अब आइए थोड़ा सा TB के बारे में जान लेते हैं। तो TB को द-, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि ये एक वायरस डिजीज़ नहीं है, ये एक तरह से बैक्टीरियल डिजीज़ है। तो ये TB बैक्टीरिया के रूप में होता है और जब आपको TB होगा तो इसके सिम्टम्स आपको दिखेंगे। इसमें जो मेजर सिम्टम है उसमें आपको खांसी और बलगम आता है। बलगम के साथ अगर आपको ब्लड आ रहा है तो आप तुरंत अपने नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर जाके तुरंत अपने जा-, बलगम की जाँच कराएँ। इसके अलावा आपको पस-, नाइट स्वेटिंग होगा, फीवर आएगा और रेस्पिरेटरी सिस्टम आपका सांस लेने में आपको दिक्कत होगा, तमाम तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। लेकिन इसमें जो मेजर है वो आपका खांसी और बलगम के, जब ब-, खांसी ज़्यादा आने लगे आपको 2 हफ्तों से ज़्यादा और ख-, बलगम में आपके अगर खून आने लगे तो ये मान लीजिए कि आपको TB के कुछ लक्षण हैं तो आप तुरंत उस चीज़ को दिखाएँ।
तो दोस्तों टीबी को अगर आसान भाषा में देखा जाए तो दो तरीके से आपको मैं बताना चाहूँगा कि सिंपल शब्दों में आप जान सकते हैं टीबी आखिर कैसे है। तो एक टीबी दो रूप से, एक लेटेंट टीबी होता है और एक एक्टिव टीबी होता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर पूरे वर्ल्ड का जो पॉपुलेशन है अगर वो 800 करोड़ है तो उसमें लेटेंट टीबी जो है वो 200 करोड़, यानी आप मान सकते हैं क्वार्टर पूरा, मतलब 200 करोड़ लोगों के अंदर लेटेंट टीबी है। तो लेटेंट टीबी ये होता है कि आपके अंदर टीबी है लेकिन आपको पता नहीं चलेगा, वो अपना सिम्टम नहीं दिखाता है, वो एक्टिव नहीं होता है। लेकिन जो दूसरा एक्टिव टीबी होता है, ये लेटेंट टीबी जब एक्टिव हो जाता है तो उसको एक्टिव टीबी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि ये इसके बैक्टीरिया आपके नर्वस सिस्टम पे अटैक करते हैं, उसके बाद तमाम तरह के जो आपको मैंने सिम्टम्स बताए हैं वो सिम्टम्स आपके अंदर लक्षण आपको दिखने शुरू हो जाते हैं। और यहाँ पे ये बताया गया इस रिपोर्ट में कि जो हमारे एचआईवी पेशेंट होते हैं तो ये मोस्ट मतलब एक तरह से इफेक्टिव होते हैं और ये सबसे ज़्यादा हाईली रिस्क पे होते हैं टीबी पेशेंटों के लिए। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि टीबी जो एक तरह से ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसफ़र होता है, ये ड्रॉपलेट्स के द्वारा अगर आप छींकते हैं, खांसते हैं तो इसकी तरह थ्रू ये बहुत तेज़ी से बैक्टीरिया एक से दूसरे इंसान के रूप में जाता है। और इसमें जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है एच I V जो इतने पेशेंट होते हैं वो होते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि एच I V जो वायरस होता है वो एक तरह से आपके इम्यूनो सिस्टम को कमज़ोर कर देता है। तो इस तरह वो कमज़ोर कर देता है कि आपको पता होगा कि जब भी कोई वायरस अटैक करता है या बैक्टीरिया, तो हमारा शरीर उसके रिस्पॉन्स में तुरंत एक एंटीबा-, एंटीबॉडीज़ एक्टिवेट होते हैं उसके, और वो उससे लड़ने के लिए तुरंत फॉर्म होते हैं। लेकिन जब ये आपको एच I V अगर हो गया तो ये आपके सारा जो नर्वस सिस्टम है, जो आपका एंटीबायोटिक्स हैं, ये आपको कम मिलेंगे और ये जितने अच्छे से काम करना चाहिए उतने अच्छे से काम नहीं कर पाते। इस वजह से छोटी-छोटी बीमारियां आपके ऊपर हावी हो जाती हैं। और हमारे देश में टीबी होने के, इतने सारे पेशेंट होने के बहुत सारे कारण हैं, क्योंकि आप सभी को पता है हमारे देश में गुटखा सबसे ज़्यादा खाया जाता है, सिगरेट, आजकल तो सिगरेट एक फैशन हो गया है, लोग फैशन में सिगरेट पीते हैं, अल्कोहल एक फैशन हो गया है, लोग अल्कोहल लेते हैं फैशन के रूप में। तो ये आप, आप देख सकते हैं कि ये तुरंत तो नहीं असर दिखाता है, लेकिन आने वाले 10-15 सालों में ये हमारे शरीर को धीरे-धीरे अंदर ही अंदर एक तरह से खोखला करता हुआ जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि सिगरेट, अल्कोहल, गुटखा हमारे लिए कितना नुकसानदायक हो सकता है। तो मैं दोस्तों आपसे यही अपील करूंगा, आप इन सब चीज़ों से जितना अधिक से अधिक दूर रहें उतना आपके लिए अच्छा होगा, उतनी आपकी फैमिली के लिए भी अच्छा होगा। तो ये बात कर लेते हैं कि टीबी में जो स्टेट सबसे अच्छा काम किए हैं, जो हमारे एग्ज़ाम व्यू से भी इम्पॉर्टेंट हो सकता है, जो पूछा जा सकता है। तो अगर बड़े राज्यों में पूछा जाए तो जो 50 लाख से 50 लाख पॉपुलेशन से जो एबव हैं जो राज्य, उनमें अगर सबसे अच्छा स्टेट जो काम किया टीबी को लेके, तो उसमें सबसे अच्छा स्टेट है गुजरात, उसके बाद आंध्र प्रदेश, फिर हिमाचल प्रदेश। उसके बाद जो 50 लाख से कम यानी छोटे स्टेट की बात की जाए तो उसमें त्रिपुरा और नागालैंड ने टीबी की रोकथाम के लिए सबसे अच्छा काम किया है। और अगर हमारे देश के यूटीज़ की बात कर लिया जाए, यूनियन टेरिटरीज़ की, तो उसमें दादर नगर हवेली और दमन दीव ने अच्छा काम किया है।
और भी सारे स्टेटों ने अच्छा काम किया, लेकिन अगर इन इन स्टेटों की बात करें तो इन्होंने काफ़ी अच्छे से टीबी को कंटेन किया है। और अब बात कर ली जाए टीबी को रोकने के लिए प्रोग्राम जो है, तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ये बोला गया है कि पूरे दुनिया से टीबी को 2030 तक ख़त्म कर देना है। लेकिन भारत द्वारा इसको एक कदम और आगे ले जाते हुए भारत ने ये घोषणा की है कि हम टीबी को अपने देश से 2025 तक पूरी तरीके से एलिमिनेट कर देंगे। और इसके लिए जो डब्ल्यू एच ओ प्रोग्राम चलाया जा रहा है, जैसे आपको दिख रहा होगा R N T C P, N T E P, national tuberculosis elimination programme, ये सब, ये तमाम तरह के बहुत बड़े प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं देश से टीबी को ख़त्म करने के लिए। अब मोन, अगर मोस्ट इफेक्टिव कंट्रीज़ अगर आप देखेंगे तो उसमें पहले नंबर पे आपको इंडिया मिलेगा, फिर चाइना मिलेगा, बांग्लादेश मिलेगा, नेपाल मिलेगा। तो ये सब तमाम आपको देखने को मिलेंगे, ये मोस्ट इफेक्टिव कंट्रीज़ हैं टीबी से। अब आइए बात कर लेते हैं वीडियो के आखिरी में कि हमारे देश में टीबी के रोकथाम के लिए क्या प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं जो आप अपने एग्जाम में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात कर ले जाएं तो the Nikshay ecosystem, ये एक तरह से पूरा इकोसिस्टम होता है। ये टीबी के पेशेंट का पूरा मॉनिटरिंग करता है। इसमें आपको, आपको ये देखने को मिलेगा कि इसमें जो जितने भी टीबी पेशेंट होते हैं सबको, सबकी मॉनिटरिंग की जाती है कि क्या वो जो टीबी का पेशेंट है, क्या उसने च-, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि टीबी का एक छः महीने का कोर्स चलता है, तो ये निगरानी करता है कि क्या पेशेंट ने छः महीने का कोर्स किया कि नहीं किया, कहीं ऐसा तो नहीं उसने कोर्स आधे, आधे रास्ते में ही, आधे, आधे वक्त में ही ख़त्म कर दिया हो। तो ये तमाम तरीके के पूरा ये निगरानी करता है। उसके बाद जो हमारा दूसरा प्रोग्राम है वो निक्षय पोषण योजना है। इसमें ही क्या है, जैसा आपको पता है कि हमारे देश में गरीबों की संख्या ज़्यादा है और गरीब एक अच्छे अस्पताल या अच्छे जगह पे सुविधा नहीं ले सकते क्योंकि आर्थिक हालत उनकी ऐसी होती है। तो इसमें क्या होता है कि सरकार इसमें जो है वो आपको फाइनेंशियल सपोर्ट देगी और फाइनेंशियल सपोर्ट देगी और न्यूट्रिशन के लिए भी आपको सपोर्ट देगी। तो इस अभियान में ये चलाया जाता है। जो हमारा तीसरा प्रोग्राम है वह है टीबी हारेगा देश जीतेगा। इसको सितंबर 2019 में लॉन्च किया गया था और ये बताया गया था कि देश में किस तरह से टीबी को एलिमिनेट करना है। और जो हमारा चौथा अभियान है द सक्षम प्रोजेक्ट, तो ये आपको दिख रहा होगा it is project of the Tata Institute of Social Science. तो ये Tata Institute of Social Science द्वारा दिया गया है। तो इसमें आप काउंसलिंग करा सकते हैं फ्री में, आपको प्रोवाइड की जाती है फ्री में। आप टीबी जितने पेशेंट आप काउंसलिंग कर सकते हैं, उसमें आपको बताया जाएगा कि आपकी जीवनचर्या कैसी होनी चाहिए, आपका खान पीन कैसा होना चाहिए, साफ़ सफाई कैसी होनी चाहिए, तो आपको ये फ्री में सारे एडवाइस देंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस बारे में काफ़ी कुछ समझ में आया होगा और आप काफ़ी कुछ जान पाए होंगे टीबी के बारे में। और मैं दोस्तों आपसे एक जाते जाते ये अपील करना चाहूँगा कि आप भी टीबी के रोकथाम के लिए अपनी भूमिका निभाएं। अगर आप अपने गांव में जा रहे हैं तो वहाँ को लोगों के बारे में बताएं कि इस ये टीबी के रोकथाम के लिए सरकार ये योजनाएँ कर रही हैं, आप उनका लाभ उठा सकते हैं। और जो लास्ट में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसा मैंने आपको बताया कि आप सिगरेट, अल्कोहल, गुटखा इन सबों से दूर रहें।
तो आशा करता हूँ आपको दोस्तों काफ़ी कुछ समझ में आया होगा और आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। और इसी नोट के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद।